Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. तो आज के video में हम बात करेंगे pradhan mantri jan dhan yojana के बारे में। इस योजना से जुड़ी हुई आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। साथ में अगर आप इस योजना का लाभ, कौन-कौन से लाभ हैं या किस तरह के बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलते हैं, एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट कि जीरो बैलेंस अकाउंट में, बैंक अकाउंट जीरो बैलेंस पर भी आपको यहाँ पर दस हजार रुपए तक मिल सकते हैं ओवरड्राफ्ट जो फैसिलिटी है इसके थ्रू। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको आज के इस video में दूंगी। pradhan mantri jan dhan yojana, अगर आप ये अकाउंट खोलने के लिए एलिजिबल होते हैं तो आप बिल्कुल खोल लीजिए। काफ़ी टाइम से जो हमारे देश के नागरिक हैं वो इसका लाभ ले रहे हैं। एंड अगर आप, अ, अपनी कंपटीशन एग्जामिनेशन के पर्पज़ से अगर आप चाहते हैं इसके बारे में जानकारी, तो भी आप video में बने रहिएगा, आपको इस योजना से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन दूंगी। video अगर आपको उसके बाद भी अच्छा लगता है तो video को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, pradhan mantri jan dhan yojana, जिसको कि हम शॉर्ट में pmjdy कहते हैं, pradhan mantri jan dhan yojana. और इसके बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा। pradhan mantri jan dhan yojana ये काफ़ी टाइम से चली आ रही है, रन हो रही है हमारे देश में ये योजना, और इसका काफ़ी हमारे देशवासियों ने लाभ लिया है जो भी इसके लिए एलिजिबल रहे हैं। तो अभी आप यहाँ देख भी सकते हैं कितने लाभार्थी हैं यहाँ पर। इक्यावन दशमलव आठ छः करोड़ लाभार्थियों ने बैंकों में धनराशि जमा की है और लाभार्थियों के खाते में अभी इतने करोड़ रुपए की धनराशि जमा है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप इसकी ऑफिशियल साइट पर आएंगे तो इसके बारे में आपको पूरा सब कुछ देखने को मिल जाएगा। आप चाहें तो इसकी साइट पर आकर के देख सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे कि मिशन, अ, दस्तावेज योजना का विवरण, आप जब ये योजना के विवरण पर जाएंगे तो यहाँ से आप इस स्कीम के बारे में, इस योजना के बारे में जान सकेंगे। तो पहले तो हम यहीं से इस योजना के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे कि दस हज़ार रुपये तक जो आपको jan dhan account में आपको दिया जा रहा है वो कैसे दिया जा रहा है। ठीक है, तो पहले हम देख लेते हैं जब, अ, जो jan dhan yojana, pradhan mantri jan dhan yojana kya hai. तो देखिए, pradhan mantri jan dhan yojana, जिसको कि हम शॉर्ट में pmjdy कहते हैं, ये राष्ट्रीय वित्तीय समावेशन मिशन है जो वहनीय तरीके से वित्तीय सेवाओं जिसमें बैंकिंग, बचत खाता, जमा खाता, विप्रेषण, ऋण, बीमा, पेंशन तक की सुनिश्चित करता है। एंड खाता किसी भी बैंक शाखा अथवा व्यवसाय प्रतिनिधि, जो बैंक मित्र होते हैं, वो आउटलेट में खोला जा सकता है। pmjdy खाता जो जीरो बैलेंस के साथ अभी खोला जा रहा है, तो जीरो बैलेंस पर आप ये अकाउंट खोल सकते हैं। हालांकि खाता धारक अगर किताब की जांच करनी चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं पासबुक, देन आपको वहां पर जो मिनिमम बैलेंस जो रखा गया है वो आपको वहां पर पूरा करना होगा। अकाउंट तो आपका जीरो बैलेंस पर खुल जाएगा, लेकिन अगर आप किताब चाहते हैं तो फिर जो मिनिमम इनका रखा गया है मानदंड, उतना बैलेंस आपके अकाउंट में होगा। pradhan mantri jan dhan yojana के अंतर्गत खाता खोलने के लिए आवश्यक दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रहेंगे? तो डॉक्यूमेंट्स अगर आपको यहाँ पर यदि आधार कार्ड है तो आधार कार्ड, आधार संख्या उपलब्ध है तो कोई अन्य डॉक्यूमेंट की आवश्यकता नहीं है। आधार कार्ड आजकल हमारे देश में सभी के पास है, बच्चों के तक आधार कार्ड है, सो आधार कार्ड तो मेनली सभी के पास है। लेकिन अगर आधार कार्ड है तो इसके अलावा आपको अदर किसी भी डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है। यदि आपका एड्रेस बदल गया है तो वर्तमान पते का स्वयं प्रमाणन पर्याप्त है, ठीक है। और यदि आधार कार्ड उपलब्ध नहीं है तो आपको इनमें से कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको देने होंगे, जिसमें आप मतदाता पहचान पत्र दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सक-, दे सकते हैं, पैन कार्ड, पासपोर्ट तथा नरेगा कार्ड। यदि इन डॉक्यूमेंट्स में से आपका पता भी मौजूद है तो ये पहचान और पते का प्रमाण दोनों का कार्ड, फिर आपको अलग से एड्रेस प्रूफ देने की जरूरत नहीं है अगर आपका इनमें एड्रेस है, क्योंकि हमारा जो आधार कार्ड होता है उसमें एड्रेस रहता है और आइडेंटिटी, फेस आइडेंटिटी एंड साथ में हमारा पूरा डिटेल रहता है, इसलिए आधार कार्ड के साथ आपको कुछ भी रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन अगर आधार कार्ड नहीं है, उसकी जगह आप अदर कोई आपकी आईडी यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपका एड्रेस अगर दिया हुआ है तो एड्रेस प्रूफ की फिर अलग से जरूरत नहीं रहेगी। यदि किसी व्यक्ति के पास उपयुक्त वर्णित वैध सरकारी कागजात नहीं है लेकिन इसे बैंक द्वारा कम जोखिम की श्रेणी में वर्गीकृत किया जाता है तो उनमें एक कागजात जमा करके बैंक खाता खुलवा सकते हैं। इनमें से बैंक, केंद्र या राज्य सरकार के विभाग, ठीक है, और उक्त व्यक्ति के विधिवत सत्यापित फोटोग्राफ के साथ राजपत्रित अधिकारी द्वारा जारी किया गया पत्र। तो ये कुछ यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं। अब इसके अगर हम लाभ देखें, pradhan mantri jan dhan yojana से क्या बेनिफिट्स हैं, क्या लाभ हैं, तो एक तो जो जमा राशि है उस पर ब्याज मिलता है, एक लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर भी यहाँ पर मिलता है इस योजना के अंतर्गत, अगर आपका pradhan mantri jan dhan yojana account है तो। और कोई न्यूनतम शेष राशि अपेक्षित नहीं है, जीरो बैलेंस पर आप इसमें अकाउंट अपना खोल सकते हैं। pradhan mantri jan dhan yojana के अंतर्गत तीस हजार का जीवन बीमा लाभार्थियों को उसकी मृत्यु पर सामान्य शर्तों की प्रतिपूर्ति पर दिया जाता है। कुछ शर्तें होती हैं, उसके उसके बाद आपको यहाँ पर तीस हजार रुपए बीमा आपको दिया जाता है अगर डेथ हो जाती है, ठीक है।
भारत भर में धन का आसानी से अंतरण है। सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों को इन खातों से लाभ अंतरण प्राप्त होगा। छह माह तक इन खातों के संतोषजनक, अगर आपका जो अकाउंट है वो कम से कम सिक्स मंथ्स का हो गया है तो यहाँ पर ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी आपको दी जाएगी। ओवरड्राफ्ट क्या है हम आगे जानेंगे। पेंशन बीमा उत्पादों तक आपकी, यानी बीमा पेंशन, ये भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। और pradhan mantri jan dhan yojana के अंतर्गत व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा के तहत दावा दे होगा, जैसे दुर्घटनावश अगर कुछ होता है तो बीमा के तहत यहाँ पर दावा होगा। यदि रुपए कार्ड, रुपए कार्ड है धारक किसी भी बैंक शाखा, बैंक मित्र, एटीएम, पीओएस, ई कॉम आदि चैनल पर कम से कम एक सफल वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन या तो अपने बैंक, स्वयं के बैंक से अथवा किसी दूसरे के बैंक के माध्यम से दुर्घटना की तारीख को शामिल करते हुए दुर्घटना की तारीख से लेकर के पहले के नब्बे दिन के भीतर किया हो, पूरे बीमा कार्यक्रम वित्तीय वर्ष के अंतर्गत शामिल किए जाने हेतु पात्र होंगे। वो यहाँ पर 2016-17 का बताया गया है, ठीक है। प्रति परिवार मध्यता परिवार की स्त्री के लिए, यानी प्रति परिवार, हर एक परिवार में जो पाँच हजार रुपए तक का ओवरड्राफ्ट की सुविधा यहाँ पर है। और मुख्य रूप से ये अगर महिलाएं हैं तो महिलाओं के अकाउंट में ये ओवरड्राफ्ट का जो फैसिलिटी है पाँच हजार रुपए तक की ये यहाँ पर है। अब हम यहाँ पर दस हजार की जो मैं बात कर रही हूँ वो देखेंगे और ओवरड्राफ्टिंग क्या है। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे समावेश से समृद्धि दस हजार तक की रकम जन धन ओवरड्राफ्ट के संग। अब ये overdraft facility क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। तो लाग जो overdraft facility है तो यहाँ पर ये ओवरड्राफ्ट के संग आप इसमें और भी पढ़ सकते हैं जो अभी हमने जाना था pradhan mantri jan dhan yojana के बारे में, ठीक है। यहाँ पर देखिए pradhan mantri jan dhan yojana वित्तीय समावेशन के लिए राष्ट्रीय मिशन है जो कि किफायती तरीके से वित्तीय सेवाओं यथा बैंकिंग, बचत, जमा खाते, धन प्रेषण, ऋण, बीमा, पेंशन तक की तक पहुंच सुनिश्चित करता है। खाता किसी भी बैंक शाखा, व्यवसाय प्रतिनिधि या बैंक मित्र केंद्र पर खोला जा सकता है, ठीक है। और जो शून्य बैलेंस के साथ ही अकाउंट खोला जा रहा है, ये हुआ। अभी लेकिन हम बात करने वाले थे कि overdraft facility क्या है। तो overdraft facility एक तरह का हम लोन कह सकते हैं जिसको कि आपके बैंक अकाउंट में अगर जीरो बैलेंस है, pradhan mantri jan dhan account में अगर जीरो बैलेंस है, तब भी आप यहाँ पर दस हजार रुपए तक अपने अकाउंट से निकाल सकते हैं। ये एक तरह का लोन है जो आप दस हजार अपने जरूरत पड़ने पर ले सकते हैं, जिसको एक फिक्स ड्यूरेशन में आपको रिटर्न करना होता है।
ओके, तो इसके चलते कस्टमर्स अपने बैंक अकाउंट से मौजूदा बैलेंस से ज़्यादा पैसा विड्रॉल, यानी जैसे अगर आपका जीरो अकाउंट है तब भी आप वहां पर दस हजार तक का अकाउंट पैसा अपने अकाउंट से निकाल सकते हैं। और इसमें एक फिक्स ड्यूरेशन रहता है और इस पर ब्याज भी लगता है, ठीक है, आपको इस पर इंटरेस्ट भी लगेगा, ब्याज भी लगेगा। चलिए अब हम इसमें देख लेते हैं, जैसे कि इसका लाभ अगर आप देखना चाहें तो लाभ देखिए, कोई न्यूनतम जमा शेष राशि रखने की आवश्यकता नहीं है, जमा राशियों पर ब्याज अर्जित करें। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट यहाँ पर देखें इसकी विशेषताएं, तो विशेषताओं में आप इसमें पढ़ सकते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए बीएसबीडी खाता धारक का किसी भी बैंक या शाखा में अन्य बचत बैंक खाता नहीं होना चाहिए। रुपे योजना के अंतर्गत, रुपे जो योजना के अंतर्गत एक लाख का दुर्घटना बीमा कवर 28 आठ 2018 के बाद खोले गए खातों के लिए दो लाख तक का दुर्घटना बीमा कवर है। यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं बैंक ऑफ बड़ौदा के जो ऑफिशियल साइट है उस पर है हम। यह योजना लाभार्थी की मृत्यु पर तीस हजार का जीवन कवर उपलब्ध कराती है, जो कि पंद्रह आठ दो हजार चौदह से लेकर के इकतीस एक दो हजार पंद्रह के बीच खोले गए खातों में पात्रता संबंधी शर्तों को पूरा करने के अधीन है। पूरे भारत में पैसे का आशन अंतरण, और यहाँ आप देखेंगे जो हमने सब कुछ देख लिया है कि सिक्स मंथ का आपका अकाउंट है तो आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा मिल जाती है। ओवरड्राफ्ट क्या है अभी हमने देख ही लिया है। बाकी आप यहाँ पर देखेंगे प्रति मकान केवल घर की जो महिलाएं हैं उनको प्राथमिकता दी जाएगी और दस हजार आप यहाँ देख पा रहे हैं दस हजार तक, साथ ही दो हजार की ओवरड्राफ्ट की सुविधा उपलब्ध है यहाँ पर, ठीक है। तो ये यहाँ हुआ। अब इसके बाद अगर हम इसकी फैसिलिटी देखना चाहें, कौन कौन से डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट हमने वैसे देख लिए हैं, डॉक्यूमेंट अभी हमने चेक किए थे कौन कौन से डॉक्यूमेंट रहेंगे, तो डॉक्यूमेंट तो आपने देख ही लिए। इसके अलावा आप यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण नियम और शर्त यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या है। तो वीएसबीडी खाता जो कम से कम छह महीने के लिए संतोषजनक ढंग से परिचालित किया गया हो, ये ओवरड्राफ्टिंग के लिए। परिवार में कमाने वाले व्यक्ति को ओवरड्राफ्ट स्वीकृत किया जाना है, जो कि परिवार में केवल एक सदस्य को ही स्वीकृत किया जाएगा। डीबीटी, डीबीटीएल योजना अन्य सत्यापित स्रोतों के तहत नियमित जमा होना चाहिए। भारतीय रिजर्व बैंक के निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए बीएसबीडी खाता धारक का किसी भी बैंक या शाखा के साथ कोई अन्य बचत खाता नहीं होना चाहिए। आवेदक की आयु 18 से लेकर के पैंसठ वर्ष के बीच होनी चाहिए। अवयस्क अर्थात जो 18 ईयर से कम के जो है आयु के जो कैंडिडेट है, जो 18 से कम के उम्र के ग्राहक है, pmjdy के तहत ओडी के लिए पात्र नहीं है। OD means overdrafting, overdrafting facility जो रहेगी वो 18 प्लस के जो कैंडिडेट यानी 18 से लेकर 65 एज तक के कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल होंगे, 18 से कम के लिए नहीं है। केसीसी, जेसीसी उद्धारकर्ता pmjdy od के लिए पात्र नहीं होंगे, ठीक है। और जो मापदंड है वो हमने यहाँ पर देख ही लिया है।
सो, अभी ओवरड्राफ्ट क्या है इसके बारे में हमने जाना, overdraft facility क्या दी जा रही है pradhan mantri jan dhan yojana के तहत। और यहाँ पर अगर टोल फ्री नंबर दिया गया है, आप जिस भी बैंक से, पंजाब से, एसबीआई या कहीं से भी आप करना चाहें, कहीं का भी अकाउंट आप करना चाहें, आप उस हिसाब से अपना डिटेल देख सकते हैं। अभी हमने बैंक ऑफ बड़ौदा का जो ऑफिशियल साइट है उसको हमने ओपन किया हुआ है और यहाँ पर हमने इसके बारे में पूरी जानकारी ली है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.